नमस्कार दोस्तों, तो क्या trident में क्या होने वाला है, देखिए आज के दिन का ट्रेडिंग सेशन पहले डिस्कस कर लेते हैं। देखिए लोग कहेंगे आठ रुपये आ जाएगा, नौ रुपये आ जाएगा, नहीं, कोई मतलब ही नहीं है आठ नौ रुपये तो आने का, तीस से नीचे आने का ही कोई मतलब नहीं है शेयर का इस टाइम पे। ये बड़ी बड़ी बातें तब हो सकती हैं जब सारी दुनिया बंद हो जाए एक तरह से कोरोना की वजह से सब। आज के दिन की ट्रेडिंग से आपको पता चल जाएगा एक करोड़ बानवे लाख शेयर की ट्रेडिंग हुई है, जिसमें से एक करोड़ सोलह लाख की डिलीवरी, साठ परसेंट से ऊपर की डिलीवरी trident जैसे शेयर में बहुत रेयर होती है, बहुत मतलब एक परसेंट चांसेस देखेंगे सौ में से एक दिन में होगी। माल उठाया जाता है, ऐसा नहीं है कि गिर में माल नहीं उठाया जाता। आज है चौवन रुपये सत्तर पैसे, मैंने कहा था आपको सत्तावन रुपये के अराउंड इसका पहला टारगेट है, तब बेच के निकल जाते तो निकल जाते, नहीं बेचा तो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड करके रखिए। शॉर्ट टर्म वाला का इन्वेस्टमेंट का मैं कुछ नहीं कह सकता कि आपने सत्तावन पे ही खरीद डाला और फिर सोचेंगे कि सत्तावन का सात सौ हो जाए दो दिन के अंदर या फिर सत्तावन का सौ हो जाए, उसका कोई कुछ नहीं कर सकता। पर ये आठ नौ रुपये कभी नहीं आएगा, पैंतीस से नीचे भी नहीं आएगा। इसका सपोर्ट लेवल है पचास पे और फिर सैंतालीस पे। आप अगर, मैं कह रहा हूँ कि चालीस अप, क्योंकि एक साल के टारगेट बहुत ऊपर हैं इसके, अगर कोविड जैसी सिचुएशन नहीं बनती है तो एक साल के टारगेट बहुत ऊपर है। लोग कह सकते हैं कि हाँ ये होगा वो होगा, अब लोग कह रहे हैं कि TATA पावर पचास रुपये हो जाएगा, पाँच रुपये हो जाएगा, ऐसे तो फिर कहने को क्या है, आप कह दो कि रिलायंस कल को बीस रुपये हो जाएगा, इसका कोई मतलब लॉजिक नहीं होता इन बातों के ऊपर। चालीस रुपये आए तो माल उठाइए ज़बरदस्त जितना हो सके, क्योंकि अच्छे रिजल्ट शो कर रहा है, अच्छी कंपनी बन के आ रही है, इसमें कोई डाउट नहीं है। टारगेट एक साल का अगर कोरोना इंपैक्ट नहीं करता तो सौ रुपये ईजिली है, दो साल का दो सौ। बाकी खुद की रिसर्च कीजिए, मेरे कहने पे मत जाइए, इसके रखिए, इसका सारा एनालिसिस देखिए, इसके शेयर होल्डिंग पैटर्न देखिए, फिर फैसला दीजिए। अपनी रिसर्च पे विश्वास कीजिए, मेरे कहने पे मत बाय कीजिए, मेरे कहने पे मत होल्ड कीजिए, अपनी रिसर्च पे विश्वास कीजिए और बाय कीजिए दोस्तों। धन्यवाद, थैंक यू वेरी मच.